Welcome back to my channel Amina Nottingham जी क्या हाल है सबकी? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। जी सुबह का टाइम है, बच्चे स्कूल जा चुके थे और ये देखिए मैं चाय पी रही हूँ और ये मलाई जो है वो मैंने कप के किनारे पे लगा दी है, जैसे कि सारे ही लगाते हैं। और साथ साथ मैं आपको दिखाऊँ बाहर का मौसम कैसा है आज।
बहुत विंडी हुआ हुआ है बाहर का वेदर ना। विंडी तकरीबन दो तीन दिन से इतनी ज़्यादा तेज़ हवाएं चल रही हैं और सर्दी तो थोड़ी कम हुई हुई है, टेम्परेचर इतना ज़्यादा नहीं है। और साथ में मैं जो हूँ वो अपना ड्रामा इंजॉय कर रही थी क्योंकि मेरी बेटी छोटी वाली जो है ना वो रात को देर से सोई थी, तो सोई हुई थी अभी तक। तो मैंने कहा चलो मैं थोड़ा काम शाम कर लेती हूँ। और साथ में जो लोग नए हैं मेरे चैनल पे, फ़र्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं, तो उनको बताऊँ कि हाउस वाइफ भी हूँ, चार बच्चों की अम्मी भी हूँ <laughs> और साथ में अमेज़न ईबे पे भी काम करती हूँ। मतलब बहुत कोई बहुत बड़े लेवल पे आ, मतलब हमारा बिज़नेस नहीं है, हमारा छोटा सा बिज़नेस है अल्हम्दुलिल्लाह। तो अमेज़ोन पे भी और ईबे पे भी अकाउंट्स हैं मेरे भी और हस्बैंड के भी, तो हम अपना छोटा सा बिज़नेस जो है ना वो चलाते हैं। तो मैंने पहले भी अपनी वीडियोस में बताया था कि मैं मुझे पहले तो बिल्कुल कुछ भी नहीं आता था। ये तकरीबन एक साल डेढ़ साल से मैंने इंटरेस्ट लेना शुरू किया है कि मतलब मुझे अपनी लाइफ को मतलब इस तरह वेस्ट नहीं करना चाहिए, कुछ ना कुछ तो ज़िंदगी में मुझे करना ही चाहिए। तो अकाउंट्स तो पहले ही हस्बैंड चला रहे थे, लेकिन मुझे तो कुछ भी नहीं आता था, पता ही नहीं था, अलिफ बे का भी नहीं पता था। तो सारा उनसे सीखा मैंने अल्हम्दुलिल्लाह। वो अपने अकाउंट्स जो है ना मैं ख़ुद देख लेती हूँ और बैंक ट्रांजैक्शंस वगैरह भी जो कुछ है वो मैं सारा ख़ुद कर लेती हूँ। हर औरत को जो है ना वो इंडिपेंडेंट होना चाहिए, उसको अपना मतलब सब सबका ख़र्चा तो नहीं, लेकिन वो अपना तो कम अज़ कम उठा लेना, छोटी मोटी ज़रूरतें तो वो पूरी करे ना। और ख़ुद को भी अच्छा फ़ील होता है ना जब हम इंडिपेंडेंट होते हैं। तो बस वही मतलब मैं चाहती हूँ कि हर औरत जो है ना वो ख़ुद को मतलब थोड़ा ऊंचा फ़ील करे <laughs> ख़ुद कमाए। तो ये मैंने ऑर्डर किए हुए थे, ये मैं अमेज़ोन पे सेल करती हूँ। तो ये मेरी प्रोडक्ट्स आ गई थी, तो मैंने कहा मैं इन आपके सामने इनकी जो है वो अनबॉक्सिंग कर लेती हूँ, साथ में इनकी लेबलिंग कर लेती हूँ, फिर इंशाल्लाह इसको बुक करवा देंगे और कल या परसों तक डिलीवरी जो है ना वो इसकी हो जाएगी इंशाल्लाह। तो आज का मेरा टॉपिक भी यही था कि अगर तो आप मतलब अपनी ज़िंदगी में कामयाब होना चाहते हैं तो हमें उम्मीद जो है ना, उम्मीद का दामन नहीं छोड़ना चाहिए। आप यकीन करें कि मैंने ये जो यूट्यूब का चैनल था ये मैंने तीन साल पहले बनाया था। मेरे चैनल पे अभी भी वो पुरानी सारी वीडियोस पड़ी हुई हैं। उस वक़्त भी तकरीबन एक महीना किया होगा दिल लगा के काम, फिर छोड़ दिया। मतलब कोई इतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं था और पता भी नहीं था कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, बस जिसने जो कहा जैसे कहा वैसे ही शुरू कर लिया। और लो कॉन्फिडेंट तो मैं इतनी थी कि पूछे ही मत।
तो बस छोड़ दिया। जब मैंने तीन साल पहले अकाउंट बनाया था तो उसी वक्त मेरी एक दोस्त थी, उन्होंने भी मेरे साथ अकाउंट बनाया था, तो मैंने तो छोड़ दिया। मुझे मतलब ये था ही नहीं उस वक्त, मेरा मतलब नज़रिया ही वो नहीं था या मेरी सोच इतनी बड़ी नहीं थी कि मैं मतलब इससे कुछ कर सकूँगी। ऐसे ही शौक़ की खातिर ही बस बना लिया मैंने। तो मेरी वो जो दोस्त थी वो करती रहीं, उस पर लगातार काम करती रहीं करती रहीं करती रहीं और माशाल्लाह से अब उनका चैनल भी मोनेटाइज़ हो गया है और वो माशाल्लाह से अर्निंग भी करती हैं। बड़ा दिल लगा के उन्होंने बहुत मेहनत करके काम किया और मैंने जब ख़ुद को मैं देखती हूँ कि मैं तो वहीं की वहीं खड़ी रह गई। तो अब फिर से मतलब ख़ुद को जो है वो एक मतलब पॉइंट ऑफ व्यू दिया है, नज़रिया दिया है, एक मतलब अपनी सोच थोड़ी बेहतर की है कि नहीं मैं भी कर सकती हूँ, सारा मतलब सब लड़कियाँ कर रही हैं, कमा रही हैं ख़ुद से, तो मैं भी कुछ ना कुछ कर सकती हूँ। तो आप यकीन करें कि पहले मैं मुझे मतलब ये लगता था कि मैं तो पढ़ी लिखी इतनी नहीं हूँ ना, तो मैं तो कुछ नहीं कर सकती। तो लेकिन अगर हम सर्च करें ना तो मैं तो कहती हूँ कि दुनिया में जो है ना वो ज़्यादा जो लोग हैं जो अनपढ़ हैं ना वही बिलियनर बने हुए हैं सच्ची। <laughs> और जो पढ़े लिखे हैं, डिग्रियों वाले हैं, वो तो कर रहे हैं नौकरियाँ, महीनों की तनख्वाहें जो हैं वो कमा रहे हैं। और जो अनपढ़ लोग हैं उनके पास मतलब एक्सपीरियंस हो जाता है, ये वो सारा मतलब उनकी लाइफ में इतने उनको तजर्बे मिल जाते हैं कि वो कुछ ना कुछ करके ना आगे निकल जाते हैं। तो दूसरी बात यह है कि बंदे की नीयत अच्छी हो ना तो अल्लाह ताला साथ देता है। अगर नीयत ही इंसान की अच्छी ना हो तो फिर अल्लाह ताला भी साथ नहीं देता। हम मेहनत करते नहीं हैं और कहते हैं हमें फल पहले मिल जाए। अब अगर मैं मतलब मुझे वन मंथ हुआ है मैं रेगुलरली वीडियोस डाल रही हूँ, अब मैं रात को सो जाऊँ और सुबह सुबह उठ के देखूँ कि मेरे दस हज़ार फॉलोअर्स हो गए हैं और मेरा वॉच टाइम पूरा हो गया है, तो मैं तो कहूँ लो जी ये तो मुझे बैठे बैठाए प्लेट में हलवा मिल गया, मैं तो उसके बाद मेहनत करना ही छोड़ दूँगी। तो मैं क्या लोगों को कहूँगी कि मैंने तो मेहनत ही नहीं की तो मुझे तो फल मिल गया। तो इस तरह के इस तरह फिर मज़ा नहीं आता। बंदा मेहनत करे, ज़रा खजल खुआरी हो <laughs> तो फिर फल मिले ना, फिर उसका मज़ा आता है। तो बस यही है कि सीखने के रास्ते में ना सबसे बड़ी जो रुकावट होती है ना वो हम खुद ही होते हैं। मतलब मुझे अपने सिलसिले में तो यही लगता है कि हमारी सोच इतनी छोटी होती है कि मतलब ख्वाब तो मैं बड़े देखती हूँ कि मैं ये कर लूँ, मैं वो कर लूँ, मैं वो कर लूँ, लेकिन हमारी सोच इतनी छोटी होती है ना कि हम पहले ही कह देते हैं कि नहीं मैं तो नहीं कर सकती, मैं किस तरह कर लूँगी, मैं तो नहीं कर सकती। तो वही बात है कि हमें अपनी सोच बड़ी रखें ना कि मैंने ये काम करना ही है, तो फिर मेरे ख़्याल में हो सकता है। किसी चीज़ का हम जो है ना वो इरादा कर लें कि हमने तो ये करना ही करना, बस उस काम के पीछे पड़ जाएं। जैसे कि मैं अब पीछे पड़ गई हूँ ना कि मैं अब करके ही छोड़ूंगी, तो इंशाअल्लाह मैं कहती हूँ कि आप मेहनत करेंगे ना तो अल्लाह तो देख ही रहा है ना, और अल्लाह ताला तो मेहनत का सिला इंसान को देता ही है और इंशाअल्लाह वो तो मिलेगा ही। अपने दुश्मन हम सबसे पहले खुद ही होते हैं। अगर तो लाइफ में कुछ करना है तो मनफी जो सोचें हैं ना उनको तो सबसे पहले निकालना पड़ेगा। मैंने तो आप यकीन करें मनफी सोचें भी निकाल दी और मनफी लोगों को भी निकाल के एक साइड पे ही कर दिए।
वही ना, मैं तो कहती हूँ कि जो ये नेगेटिव किस्म के लोग होते हैं ना, आप उनके पास में ना बैठे। इंसान को पता चल ही जाता है ना, अगर आप अपनी सक्सेस किसी के साथ शेयर करते हैं या अगर आप कुछ करना चाहते हैं, सक्सेस तो चलो अभी बहुत दूर की बात है, अगर आप कुछ करना भी चाहते हैं ना, अगर आप किसी के साथ शेयर करते हैं तो आपको ना आ, मतलब आ, आ, मतलब उसकी मतलब उन लोगों के ना रवैयों से अंदाज़ा होना शुरू हो जाता है कि ये मतलब कुछ नेगेटिविटी फैलाएंगे। तो ना तो उन लोगों को बताएं और ना ही उनके पास बैठें, क्योंकि उनकी नेगेटिविटी आप में भी आएगी और फिर आप कुछ भी नहीं कर सकते। तो बस आज से ये इरादा कर लें कि हमने तो कुछ कर करना ही है, हम कुछ करके दिखाएंगे, तो इंशाल्लाह आप लोग कर लेंगे। मैंने तो ना अब डेट नोट की हुई है, मैंने ट्वेंटी दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री से वीडियोस डालना स्टार्ट की थी, तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह एक दिन मैं भी आप लोगों के साथ अपनी सक्सेस स्टोरी शेयर करूँगी। कुछ करके दिखाना है, कुछ अच्छा करके दिखाना है इंशाल्लाह। सबसे पहले तो वही है कि अल्लाह ताला पे यकीन रखना है, ना उम्मीद तो बिल्कुल भी नहीं होना। और सक्सेसफुल सक्सेसफुल होने के लिए, कामयाब होने के लिए हमें मेहनत तो बहुत करनी पड़ेगी। आप यकीन करें कि मैं इतनी अब मेहनत कर रही हूँ ना, शायद वीडियोस में भी मैं उतना नहीं दिखा पाती जितना कि मैं सारा दिन लगी रहती हूँ। ये तो मैं I think fifty percent ही दिखा पाती हूँ। सारा दिन मेरी इस तरह दौड़ लगी होती है ना। और अब मैं वीडियोस तो लाजमी, ये तो मैं बिल्कुल भी रिकॉर्ड करना जो है ना कि आपका दुपट्टा सेट हो, आपकी शर्ट यहाँ से सेट हो, वहाँ से सेट हो, फिर मैं देखती हूँ वीडियो में कि ठीक आया, अगर ना हो तो फिर वो दोबारा से रिकॉर्ड करना पड़ता है। तो मेहनत तो मैं कर रही हूँ और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला पे पूरी उम्मीद है कि मेरी मेहनत ज़ाया नहीं होगी। बाकी ये कि मसले तो आते ही हैं, मुश्किलें भी आती हैं, सारा कुछ ही होता है, इंसान को फ़ेस करना होता है, इंसान के मूड भी स्विंग होते हैं, दिल भी नहीं करता, लेकिन जब करना हो ना तो इंसान कर लेता है और फिर अल्लाह भी साथ देता है। एक ये कि मैंने जो है ना वो बहुत अमीर लोग जो है ना, बहुत अमीर और बहुत पढ़े लिखे भी लोग, उनको मैंने इतना सादा देखा है ना। दूसरी टाइप के भी लोग होते हैं, आ, मतलब फिफ्टी परसेंट हो सकता है कि मेरी बात से एग्री ना करे, लेकिन मेरा पाला जिन जिन लोगों से पड़ा है ना, बहुत अमीर लोगों से और पढ़े लिखे डिग्री याफ्ता लोगों से, इतनी सादा तबीयत के हैं कि मैं हैरान होती हूँ कि अल्लाह ताला ने इनको इतना दिया है और इतना मतलब ये सादा है, अल्लाह ताला के इतने करीब है। तो मैं कहती हूँ इसीलिए अल्लाह ताला ने इनको इतना दिया है कि उनमें इतनी आजिज़ी है, इतनी इनकिसारी है, तो अपनी ज़िंदगी में ना यही पैदा करना चाहिए। आजिज़ी इनकिसारी, यही नहीं कि चार पैसे आ गए तो मैं कौन और तुम कौन, जाओ यहाँ से। और कहते हैं ना कि अल्लाह ताला अगर आपको दे रहा है ना तो आप उसको लोगों में बांटना शुरू कर दो। आप उसको लोगों में बांटना शुरू करेगा ना तो अल्लाह ताला उसको डबल ट्रिपल कर देगा। और मतलब ये भी बड़ा मतलब मशहूर कहावत है ना कि अगर मेहमानों के लिए अपने दस्तरखान खोल दो तो अल्लाह ताला जो है आपके रिज़्क में भी बरकत डालता है। किसी सवाली को खाली हाथ ना जाने दो तो भी अल्लाह ताला डबल ट्रिपल करके देता है। तो बस अपनी ज़िंदगी में ना यही मकसद बनाओ कि अल्लाह ताला ने अगर हमें दिया ना तो हम दोनों हाथों से दें तो अल्लाह ताला और ज़्यादा देगा। मेरी मानो जो है ना वो मेरी बातें सुन रही है और साथ में पीछे से <laughs> क्लैपिंग कर रही है। मम्मा की बातों को ना वो कह रही है कि हाँ मम्मा मेरी सही बातें कर रही है। <laughs> आज इसने मुझे चुप करके वीडियो नहीं रिकॉर्ड करने दी। ये देखें क्लैपिंग कर रही है और इतनी खुश हो रही है ना। बाकी सारे जो है ना वो बड़ा बेटा जो है वो पढ़ रहा है, उसके पेपर हैं, बेटियां दोनों, बेटी जो है एक सो गई है, एक मेरे पास, और इब्राहिम जो है वो अपने पापा के साथ लेट गया है। तो मैं आज कीमा बना रही थी। कीमा जो है मोस्टली तो मैं बनाती होती हूँ कि प्याज टमाटर सारी चीज़ें जो है ना वो काट के डाल दूँ और कीमा भी साथ ही डाल दूँ, लेकिन हस्बैंड कह रहे थे कि तुम मसाला पीस के ही बनाना, वो टमाटर और प्याज वगैरह आ जाता मुंह में तो वो इनको अच्छा नहीं लगता। तो वो फिर मैंने सारी चीज़ें ना डाल के इस तरह, बल्कि बड़ी इजी हंडिया बन जाती है। <laughs> आप लोग भी कभी ऐसे ट्राई करना। सारी चीज़ें डाली ग्राइंडर में ग्राइंड कर ली और मज़े से हंडिया बना ली। एक साइड पे मैंने इब्राहिम के लिए कीमा रखा हुआ था क्योंकि वो स्पाइसी बिल्कुल भी नहीं खाता। पता नहीं इसमें मेरी कोई कमी रह गई है कि मैंने उसको शुरू से नहीं लगाया। अब ये छोटी है ना मानो, इसको मैं स्पाइसी थोड़ी मतलब खिलाती हूँ जो घर में बना होता है तो ये खा लेती है, लेकिन इब्राहिम नहीं खाता। ये मैंगो भी मैं उसके लिए लेके आई हुई थी। बस उसको ये है कि उसके मुंह से एक दफ़ा बात निकल आए ना कि मैंने ये खाना है, तो फिर मैं मुझे होता कि मैं इसको ला दूँ क्योंकि वो इतना मतलब कमज़ोर भी है। तो फिर ये वाला मैंगो मैं लेके आई थी, मीठा भी शुक्र है निकल आया। तो बेटी जो है उसने पाइनएप्पल मंगवाया था, उसके लिए वो ले आई थी। तो मैंने कहा चलें काट के रख लेती हूँ, बच्चे आएंगे तो खाना दे दूँगी, साथ में थोड़ा फ्रूट दे दूँगी उनको। कामयाब होने के लिए यही है कि अगर आपने किसी काम का इरादा कर लिया है ना तो उसको छोड़ो मत, जिस तरह मैंने <laughs> छोड़ दिया था। आप बस उस काम के पीछे पड़ जाओ और करते रहो करते रहो, अपना हंड्रेड परसेंट दो, पूरी आप मेहनत करते रहो और मतलब ये कि हिम्मत ना हारो, सब्र के साथ लगे रहो। ज़ाहिर बात है ये लॉन्ग टर्म के लिए होगा तो आप बस हिम्मत के साथ करते रहें। और ये हो ही नहीं सकता कि अगर आप किसी काम को किसी काम को करने के लिए अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हो तो वो काम जो है वो आपका पूरा ना हो या अल्लाह ताला उसमें आपकी हेल्प ना करे, तो ऐसा तो हो ही नहीं ना सकता। अच्छे लोगों की जो सोहबत है वो हमारे ऊपर इतनी ज़्यादा इफ़ेक्ट होती है ना कि मैं आपको बता नहीं सकती। ये ये तो मेरे ऊपर जो है ना वो बात मतलब गुज़री हुई है। अगर हम अच्छे लोगों के पास बैठे होंगे ना तो उनकी वो जो तासीर है वो हमारे अंदर भी आती है।
आ, किसी मैं कोई मतलब वाक़या ही सुन रही थी तो उसमें बता रहे थे कि अगर जो है ना वो मतलब और इतनी अच्छी उसने बात बातें बताई वो तो खैर याद कोई नहीं है। तो एक बात उसने बताई वो होती है ना जो अनयूजुअल सी बात होती है वो याद रह जाती है कि अगर आप ज्वेलर की शॉप के बाहर बैठे हुए हो ठीक है? और वो जो ज्वेलर है ना अपनी दुकान की सफ़ाई करता है वो झाड़ू लगाता है ना अच्छे तरीके से मतलब सफ़ाई कर रहा है झाड़ू लगा रहा है ना तो उसकी दुकान में से जो गंद निकलेगा ना उसके अंदर कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत सोना भी निकलेगा। <laughs> मतलब कुछ ना कुछ तो गिरा होगा डेफिनेटली तो वो गंद के साथ वो भी निकलेगा। तो ये तो ये पक्की बात है कि अगर आप अच्छे लोगों के साथ बैठोगे जिनकी मतलब शख्सियत में कुछ असर कर देने वाली बात होगी तो वो आप आपके ऊपर कोई ना कोई इम्पैक्ट लाजमी छोड़ेगी। तो बस कोशिश यही होनी चाहिए कि इसी तरह के लोगों के साथ बैठें जिनसे हमें कुछ सीखने को भी मिले कुछ अच्छी पॉजिटिव बात भी आए। नहीं तो ये दुनिया जो है ये तो नेगेटिव लोगों से भरी पड़ी है। जो लोग हैं हमें दिन में दस हज़ार दफ़ा ये सुनाते हैं कि नहीं कुछ नहीं कर सकते तुम कुछ नहीं कर सकती। छोड़ दो नहीं होगा ਐਵੇਂ लगी हैं। वो तो दस हज़ार दफ़ा सुनने को मिलेगा। तो बस ऐसी बातों पे ध्यान ही ना दें और अपना काम करते रहें और एक दिन जब आप कामयाब हो जाएँगे ना तो फिर आप उन लोगों को बताएँ। तो जब आप फिर उन लोगों को बताएँगे ना तो फिर वो फिर आपसे पूछेंगे कि हाँ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸੋ ਕਿੱਦਾਂ ਕੀਤਾ। <laughs> ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸੋ। तो ऐसे लोगों के लिए मिसाल बने। तो ये देखें जी मेरा साथ में कीमा शीमा भी रेडी हो गया था। अब हरी मिर्चें वगैरह डाल के इसकी खूबसूरती में इजाफ़ा किया है हम लोगों ने। ये देखें जी मेरी सारी चीज़ें जो है ना वो आज <laughs> रेडी हो चुकी है। अच्छा कल मैंने मियाँ साहब को खीर ही नहीं दी। जब उन्होंने मेरा व्लॉग देखा तो फिर कहते हैं हाय तुमने मुझे खीर नहीं दी? मैंने कहा हाय अल्लाह मेरे तो ज़हन में ही नहीं रहा। <laughs> कहते हाँ बस ठीक है ਹੁਣ ਤੂੰ व्लॉग बनाने च मसरूफ़ हो जा। तो मुझे नहीं दी। मैंने कहा कोई बात नहीं आपको कल दे दूँगी। तो देखें जी अब बच्चों का टाइम हो गया था तो उनको स्कूल से लेने जा रही थी मैं। और हवाएँ इतनी तेज़ थी कि मेरी जो डस्टबिन है ना उनके ऊपर से लिड जो है वो निकल निकल के आगे पीछे हो रहे थे। इतनी तेज़ हवा चल रही थी। ये इब्राहिम को मैं लेके आ गई थी। अब जो है बड़े बेटे को लेने जा रही थी। ईमान को जो आज उसके पापा लेंगे उसने आज लेट आना था। तो अब राफ़े के लिए यहाँ पे तकरीबन मुझे हाफ़ एन आवर हो गया मैं वेट कर रही हूँ। चलें जी अब राफ़े भी आ गया बच्चे भी आ गए हस्बैंड भी आ गए थे। तो फटाफट रोटियाँ बनाई हैं तो रोटियाँ बना के सबको पेश की हैं। <laughs> तो अगर आपको आज की वीडियो मेरी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी हौसला अफजाई के लिए मेरे चैनल को जो है ना वो सब्सक्राइब कर दीजिए और एंड पे मेरी चाय को लाजमी देख लीजिएगा। और आज तो मैंने बर्तन भी फटाफट धो लिए, ये देखें अब मैं किचन को करती हूँ अल्लाह हाफिज़। अब सुबह मिलेंगे बर्तनों, अल्लाह हाफिज़।